Hi friends, you are watching on air Abdullah. और देखा जाए मार्केट को तो के एस ई हंड्रेड इंडेक्स चौंसठ हज़ार सात सौ अठारह पॉइंट के ऊपर जो है वो क्लोज़ हुई आठ सौ पॉइंट पॉजिटिव विटनेस के साथ। और उसके बाद देखा जाए तो तकरीबन seven sixty five point three four million का वॉल्यूम था और तकरीबन जिसकी वैल्यू बनती है तकरीबन twenty seven thousand four thirty nine point two four million. और हाई अगर देखा जाए तो मार्केट ने sixty four thousand nine fifty eight का हाई लगाया एक हज़ार चालीस पॉइंट प्लस के साथ। और देखा जाए तो चौंसठ पॉइंट माइनस के साथ मार्केट ने तिरसठ हज़ार आठ सौ तिरपन का लो लगाया तकरीबन sixty three thousand eight fifty three का। अब अगर बात करते हैं मार्केट की तो मार्केट में कुछ ऐसा है कि मार्केट ने आज दो दफ़ा रिजेक्शन ली है और दोनों दफ़ा रिजेक्शन सिक्सटी फाइव थाउजेंड से पहले पहले ली है। तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक इस वक्त देखा जाए तो मार्केट हाईली ओवरबॉट है, नाइन्टी फाइव परसेंट के करीब करीब इस वक्त आपका जो है वो आर एस आई है मार्केट का, इंडेक्स का। तो इस वक्त मार्केट जो है हाईली ओवरबॉट है। That's why जो है वो मार्केट के अंदर सेलिंग प्रेशर एंड पे भी देखा गया और शुरू में भी सेलिंग प्रेशर देखा गया, लेकिन कुछ बिग प्लेयर्स हैं जिन्होंने कुछ बड़े शेयर्स हैं उनके अंदर बाइंग की, जिनकी वजह से इंडेक्स जो है वो अपनी जगह के ऊपर रहा। लेकिन आप सब लोगों को पहले भी बताया गया था कि मार्केट के अंदर इस वक्त इंडेक्स बहुत ज़्यादा जो है वो हाई भी हो जाए, लेकिन क्या है कि इस वक्त जो है मार्केट वो करेक्शन मांग रही है। तो उसके बाद देखा जाए तो आप लोगों को आज बाय कॉल दी गई थी, उसमें ए टी आर एल ने, एन आर एल ने, पी एस ओ ने, पी आर एल ने, सब ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। ओ जी डी सी और पी पी एल ने भी अच्छा परफॉर्म किया, क्योंकि जब आपको बाइंग कॉल दी जा रही थी उस वक्त पी पी एल एक सौ आठ रुपये पचास पैसे था और ओ जी डी सी तकरीबन एक सौ बीस रुपये के करीब करीब था। तो उनमें भी देखा जाए चाहे वो माइनस में बंद हुए, लेकिन उनमें एक अच्छा गेन आप लोग कर सकते थे जिस वक्त आपको बाइंग कॉल दी गई थी। ओ बॉय में बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन देखी गई। इसके अलावा देखा जाए तो जो है वो जो अदर शेयर्स हैं उनके अंदर भी अच्छा खासा जो है वो बायर देखा गया। एयरलिंक में बहुत ज़्यादा बायर था, लेकिन जैसे ही मार्केट में देखा गया आर एस आई हाई हुआ, मार्केट ओवरबॉट कंडीशन पे गई और इंडेक्स सिक्सटी फाइव थाउजेंड क्रॉस करने लगा, तो आपने देखा साथ ही सेलिंग आ गई और बहुत बल्क लेवल में सेलिंग आई है। तो आप लोगों ने इस चीज़ को ज़हन में रखना है। कल भी मार्केट मुझे करेक्शन लग रही है, चाहे सुबह के टाइम थोड़ी सी ऊपर जाए, आप अपनी प्रॉफिट टेकिंग करके बाहर आ जाएँ, बेटर सोल्यूशन यही लग रहा है मुझे। और मार्केट इस वक्त जो है वो करेक्शन मांग रही है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपने ज़हन में रखना है। अगर मैं बात करता हूँ वॉल्यूम लीडर्स की, तो वॉल्यूम लीडर्स में के इलेक्ट्रिक लिमिटेड जो है तीन इशारिया अठानवे पे क्लोज़ हुआ। कल ही आपको बताया था कि बहुत अच्छा होने जा रहा है, तकरीबन पैंतालीस पैसे प्लस के साथ। इसमें चाइनीज़ कंपनी जो है वो इसको ख़रीदने जा रही है, इसके शेयर्स ख़रीदने जा रही है। उसके बाद देखा जाए सिनर्जी बाईस पैसे प्लस के साथ पाँच रुपये का आज उसने अपनी रेजिस्टेंस ब्रेक कर दी, पाँच इशारिया सात पे क्लोज़ हुआ। हैस्कोल को देखा जाए तो छः इशारिया पचासी पे क्लोज़ हुआ, तकरीबन सिक्स पॉइंट एट फाइव पे, चौदह पैसे प्लस के साथ। और सिक्सटी मिलियन का इसमें वॉल्यूम था, नाइन्टी एट मिलियन का सिनर्जी में था और कैल में टू फोर्टी सिक्स मिलियन का वॉल्यूम बहुत बड़ा वॉल्यूम कहलाता है। उसके बाद देखा जाए डब्ल्यू टी एल के अंदर आज फिफ्टी नाइन मिलियन का वॉल्यूम था, गुड वॉल्यूम। और डब्ल्यू टी एल तकरीबन कोई वन पॉइंट सिक्स फोर के ऊपर आज इसने क्लोजिंग दी, जो कि आज वन पॉइंट सिक्स सिक्स इसने हाई भी लगाया। डब्ल्यू टी एल ने फ़्लाइट पकड़ लेनी है विद इन फिफ्टीन दिसंबर से पहले पहले या शायद उसके करीब करीब, तो ये आप सबने ज़हन में रखना है। उसके बाद पी टी की जो कल एक आप लोगों को न्यूज़ दी गई थी कि टेलीनोर को जो है वो परचेज़ करने जा रहा है, तो आप देख सकते हैं कि पीटीसीएल भी तकरीबन 59 पैसा प्लस के करीब है, आज क्लोज़ हुआ। तकरीबन पीटीसीएल में भी 43 मिलियन का वॉल्यूम था, आठ इशारिया पैंसठ पे इसने क्लोजिंग दी। उसके बाद पेल ने आज कैप लगा दिया, बीस इशारिया तेईस के ऊपर क्लोजिंग दी। हम नेटवर्क है सात इशारिया पचानवे पे, लेकिन इसमें भी आज बाइंग देखी गई। टीपीएलपी है, इसने भी आज देखा जाए तो कैप पे था तकरीबन चौदह इशारिया सिक्सटी सेवन, तकरीबन सतासठ, चौदह इशारिया सतासठ के ऊपर इसने क्लोजिंग दी। एस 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 जी सी में आज अच्छी खासी बाइंग देखी गई है। एस एस जी सी में तकरीबन 59 पैसा प्लस के साथ तेरह इशारिया सत्तर पे क्लोजिंग दी। यूनिटी तकरीबन सत्ताईस इशारिया पच्चीस के ऊपर क्लोज हुआ, चौंतालीस पैसे प्लस के साथ। अब अगर बात करते हैं मार्केट की कि मार्केट में हुआ क्या और जो है वो कंट्रीब्यूटर्स टॉप कौन कौन से रहे, तो सबसे ज़्यादा मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, टॉप कंट्रीब्यूटर्स में जो है वो A T R L, P R L और एन आर एल और पी एस ओ ये सरे फहरिस्त रहे हैं। और मार्केट को गिराने के लिए जो जिन शेयर्स ने आज मार्केट को डिक्लाइन किया उनमें ओ जी डी सी था, पी पी एल था और जो है वो अदर कुछ शेयर्स थे जिन्होंने मार्केट को बहुत तेज़ी के साथ नीचे लेके आए थे। तो इसमें जो है वो आप देख सकते हैं। उसके बाद प्रॉफिट टेकिंग जो है वो मेन वजह थी मार्केट में जो है वो इस वक्त क्या कहते हैं प्रॉफिट टेकिंग की वजह से मार्केट के अंदर आप लोगों ने करेक्शन नोट की। उसके बाद अगर मैं न्यूज़ की बात करता हूँ तो मार्केट के अंदर बहुत सारी ऐसी न्यूज़ आई हैं आज जिसकी वजह से मार्केट ने वेल परफॉर्म किया। सबसे पहले जो पीआरएल की सुबह सुबह न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई थी कि आप लोगों का जो पीआरएल है उसको थर्टी परसेंट शेयर उसके जो है वो ख़रीदने जा रहा है, चाइनीज़ कंपनी जो है वो उसके अंदर बाइंग करने जा रही है। Chinese firm to buy thirty percent stake in PRL, the Express Tribune की ये न्यूज़ थी। उसके बाद देखा जाए तो पीएसओ की न्यूज़ थी कि पीएसओ के जो है थर्टी परसेंट जो शेयर्स है वो चीनी कंपनी को फ़रोख्त करने का फ़ैसला कर लिया गया है, ये भी एक अच्छी न्यूज़ थी। उसके बाद देखा जाए तो आपकी जो है वो गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ से जो है वो न्यूज़ आई एक, वो आप अगर देखें कि पाकिस्तानी बैंकों के बाद पहली बार स्टॉक मार्केट में भी बॉन्ड्स ट्रेड होंगे ज़राए। उसके बाद हुकूमत बॉन्ड्स पर बीस से बाईस फ़ीसद तक मुनाफा दे सकती है। उसके बाद जो है ब्रोकर्स भी बॉन्ड में ख़रीदो फरोख्त कर सकेंगे ज़राए स्टॉक मार्केट। उसके बाद स्टॉक हुकूमत बॉन्ड्स की नीलामी से तीस अरब रुपए इकट्ठे करेगी। तो आप ये देख सकते हैं कि तीस अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट हुकूमत जो है वो बॉन्ड्स के ज़रिए मार्केट में लाने जा रही है और उसके ऊपर उसने प्रॉफिट भी देना है, तो ऑब्वियसली मार्केट कहाँ से कहाँ जाएगी और इंडेक्स कहाँ से कहाँ जाएगा, लेकिन मार्केट करेक्ट हो के ऊपर जाएगी। ये हमेशा ज़हन में रखें, जब भी आपको बेचने का मौका मिले, अच्छा प्रॉफिट मिले तो आप बेच के निकल आएँ। जैसे अगर मैं थोड़ी सी मिसाल दूँ, आज मैंने अटक पेट्रोलियम, अटक रिफाइनरी लिया सुबह तकरीबन थ्री सिक्सटी टू पे और मैंने उसके अंदर एग्जिट ले लिया थ्री सेवेंटी फोर के ऊपर। उसके बाद वो थ्री एटी पे भी गया, थ्री सेवेंटी एट पे भी गया, लेकिन मैं एग्जिट ले चुका था। मुझे पता था यार मुझे एक अच्छा बेनिफिट मिल गया, that's fine for me. उसके बाद मार्केट गिरी और आप देख सकते हैं कि अटक रिफाइनरी दोबारा थ्री 62 के करीब करीब उसने अपनी क्लोजिंग दे दी। तो आप लोग अपनी प्रॉफिट और टेकिंग जो है वो साथ साथ ज़रूर रखें। नेक्स्ट डे न्यू बाइंग कर लेंगे, नो प्रॉब्लम, कोई ऐसी मसले वाली बात नहीं है। आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है वो आने वाले वक्त में अच्छी होने जा रही है। उसके बाद देखा है refinery works dent dents demand for Russian oil, ठीक है ना। रिफाइनरी जो है वो रशियन ऑयल डिमांड कर रही है क्योंकि रिफाइनरी ने इसके लिए अपनी प्लानिंग कर ली है। उसके बाद देखा जाए तो तकरीबन तकरीबन सतारह दिसंबर तक जो है ग्लोबल टेक की भी न्यूज़ आ गई है कि ग्लोबल टेक भी ट्रेड करना शुरू कर देगा तकरीबन कोई सतारह अठारह दिसंबर तक। ये भी एक डब्ल्यू टी एल का एक छोटा सी ब्लॉक की सूरत में न्यूज़ आई थी। उसके बाद देखा जा देखा जाए State Bank administration first tranche, so why the delay. आप देख सकते हैं कि आपको जो है वो इंटरनेशनली मॉनेटरी फंड जो है उसकी तरफ से जो है आईएमएफ की तरफ से आपको जो है फर्स्ट ट्रेंच आ गई है, तो वो क्यों डिले हो रहा है जब सब कुछ सही है तो फिर वो क्यों जो है आपकी पहली किस्त जो है वो लेट हो रही है, उसके ऊपर आज लोगों का थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात थे। उसके बाद देखा जाए तो मार्केट के अंदर जो अदर न्यूज़ थी तारिक ग्लास के हवाले से, Tariq Glass acquires fifty percent stakes of M M M holding, तो ये तारिक ग्लास की एक न्यूज़ थी। उसके बाद देखा जाए तो टीजीएल की। उसके बाद government considered dropping one thirty seven non starter projects to save rupees one sixteen billion, ठीक है। S L G C plan I P O for L P G subsidiary, ये आपको कल भी न्यूज़ दे दी गई थी कि इस वक्त जो है वो एस एस जी जो है वो एल पी जी के जो शेयर्स हैं वो तकरीबन तीन इशारिया तैंतीस मिलियन के करीब करीब है, वो मार्केट के अंदर अपने रजिस्टर्ड करवाने जा रहे हैं। Toyota rolls out first hybrid vehicle, ये भी एक न्यूज़ टोयोटा के हवाले से अच्छी थी। उसके बाद चौबीस carat gold price increases by आठ सौ रुपये पर तोला, ये आज की न्यूज़ थी। Finance ministry to expose banks involve in illegal L Cs forex equities speculation, ये भी जो है वो आज की न्यूज़ थी। उसके बाद देखा जाए तो crude edges up ahead of OPEC meets, ये क्रूड ऑयल के हवाले से आज न्यूज़ थी। उसके बाद देखा जाए तो nine sixty two points rally loss tosses P S X near sixty four thousand. देखें ये सिक्सटी फोर थाउजेंड तो हमने खैर अपने अचीव कर लिया, ये कल की न्यूज़ थी। तो उसके बाद जो है वो मार्केट के अंदर काफ़ी किस्म की इस तरह की न्यूज़ थी कि जो मार्केट को जिन्होंने उठाए रखा। P S X to conduct G O P Ijara Suzuki auction for first time in history. उसके बाद देखा जाए तो जो है speedy divestment of First Women Bank Limited directed, ये कोई जो है वुमेन वुमेन बैंक के हवाले से एक न्यूज़ थी। इंटरडे रिपोर्ट के S E hundred on track for जो है वो टेन कंसेक्टिव वीकली अगेन। तो के ई लाइसेंस हियरिंग टुडे, जो जो है आपकी के इलेक्ट्रिक के लाइसेंस की हियरिंग थी, इसकी भी न्यूज़ डिटेल में आप लोग देख सकते हैं, अगर जो है वो लिंक आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाएगा। तो Indus Motor Company inaugurates its hybrid electric vehicle, ये आप लोगों को मैंने बता दी है। तो मार्केट में कुछ इस तरह की जो है वो सारे मामला थे। ओपन मार्केट में रुपी अनचेंज रहा है, ये जो है वो एक रुपी के हवाले से न्यूज़ थी। तो ये कुछ छोटी छोटी न्यूज़ थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और एक चीज़ जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, इसको थोड़ा सा ज़हन में रखिएगा कि मार्केट जो है बहुत ज़्यादा वॉलीटाइल है और मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन है। तो आप लोगों ने करना क्या है, मैं अभी बता रहा हूँ कि आप लोगों ने सेलिंग ऑन हाई करके बाहर आ जाना, अपनी प्रॉफिट टेकिंग करें और उसके बाद जो है जब मार्केट डिप ले तो फिर दोबारा री बाय करें। मार्केट कहीं नहीं जा रही, इंडेक्स कहीं नहीं जा रहा, कुछ ड्रॉप होने नहीं जा रहा, कोई बड़ी करेक्शन नहीं है, कोई मंदी नहीं आने वाली, लेकिन मार्केट इस वक्त ओवर बॉट हो चुकी है, हाईली ओवर बॉट हो चुकी है। मैं आपको थोड़ी सी अगर मिसाल दूं कि अगर मार्केट पच्चीस हज़ार अरब की है तो तेईस हज़ार अरब रुपए तक की बाइंग हो चुकी हुई है, तो दो हज़ार अरब रुपया आप समझ लें बहुत छोटी एक अमाउंट बनती है कि जिसको आप कैलकुलेट या क्वांटिटी जिसकी नहीं कर सकते। Thanks a lot, tune up with us. हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बाइंग कॉल के लिए जो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप चैनल है इसको ज़रूर ज्वाइन करें।